मालपुरा तहसील कार्याले वा उपखंड कार्याले के बाहर बैठे विगत सोला दिनों से नरेंद्र सिंगामली के नेत्रित्व मेराश्ट्रिय राजपुत कारणी सेना के पदाधिकारी एवं मृतक चंदर शेकर शर्मा के परिजन वा अन्य सभी समाज मांग की की पांच माह पहले चंदर शेकर शर्मा की भांसु गाउं में उसी के घर पर निर्मिता पूर्वक अज्यात लोगों ने हत्या कर दी थी जिसके हत्यारों को गिरफतार किया जाए एवं चंदर शेकर शर्मा के हत्याकान की जांच CIDCB से कराई जाए इसको लेकर समाज सेवे नरेंदर सिंग आमली के नेतरित्व में लगातार कडाकी की ठंड में 16 दिन से धरना दिया जा रहा था इस दोरान नरेंदर सिंग आमली ने ग्रहमेंटरी से मिलकर पूरे घटनाकर्म से अवगत करवाया और चंदर शेकर हत्याकान की जाच CIDCB से करवाने की मांग रखी जिस पर ग्रहमेंटरी ने CIDCB से करवाने का भरोसा देलाया एवं शेकर जाच करवाने का रिश्वासन दिया और जाच CIDCB में स्थांतरण की गई इस दोरान पिदिक परिवार ने समाज सेवे नरेंदर सिंग आमलीव करणी जैना के पैद्दाधिकारियों एवमन्य सभी समाज के लोगों का आभार व्यक्त किया पांच मैने हो चुके हैं उसमें हम सोड़ा दिन से मालप्रा के पज़ाई समीदी चोक में तढ़ने पर बेटे थे परसासन ने हमारी सुधनी ली मैं गर्यमंतरी और मुक्यमंतर से मेलके आवगत कराया और इसकी जांत चैडिसीपी में करवाई हम इस कारवाई से पिर्ट परिवार संतुष हैं लेकिन अगर इसमें कारवाई में किसी भी परकार की अगर कोता ही अगर बरती परसासन ने तो हम वापिस इंड से इंड बजा देंगे और एक बहुत बड़ा उग्र आंदोलन खड़ा करेंगे ताकि हत्यारों के खिलाब कारवाई हो सके परसासन सरकार ये नहीं सोचे कि हम अगर कारवाई उच्चित नहीं करेंगे तो पिर्ट परिवार संती से बेड़ जाएगा झाल